दोस्तों, bollywood सिंगर Mika Singh को जोर का झटका लगा है। ऑस्ट्रेलियाई इमिग्रेशन ने उनका वीजा रद्द कर दिया है। वीजा आवेदन रद्द होने के पीछे उनका आपराधिक इतिहास बताया जा रहा है, जिससे उनके ऑस्ट्रेलिया में दाखिल होने पर रोक लगी है। Mika Singh के इसी महीने ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के अलग-अलग शहरों में लाइव कंसर्ट आयोजित होने वाले थे। उन सभी कार्यक्रमों को तत्काल प्रभाव से शो आयोजकों को रद्द करना पड़ा है। 11 से 19 अगस्त तक ऑस्ट्रेलिया के कई शहरों में लाइव कंसर्ट होने थे, जिनके टिकट भी बिक चुके थे और सब तैयारी हो चुकी थी। सभी टिकट खरीदने वालों को रिफंड करना होगा, जिससे आयोजकों को भारी नुकसान होगा। बता दें कि ऑस्ट्रेलिया के सभी शो आयोजक मिलकर राजनीतिक दबाव डलवा कर सिंगर को वीजा दिलवाने की जुगाड़ में लग गए थे, लेकिन एड़ी चोटी का जोर लगाने के बावजूद अधिकारियों और मंत्रियों ने कानून के दायरे से बाहर जाकर कोई भी मदद करने से साफ इनकार कर दिया। इसके बाद आयोजकों को अपने सोशल मीडिया हैंडल पर सभी कार्यक्रम टालने की जानकारी देनी पड़ी। लगभग सभी शो की अधिकतर टिकटें बिक चुकी हैं और लाखों डॉलर आयोजन में लग चुके थे। वहीं शो कैंसिल होने की वजह दो दिन पहले Mika Singh ने अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा था कि ऑस्ट्रेलिया मैं आ रहा हूं, आपके खूबसूरत शहर में रॉक करने आ रहा हूं, शो तैयार हो जाओ मेरे साथ नाचने के लिए। लेकिन अब अचानक सारे शो रद्द होने से फैंस को मायूसी का सामना करना पड़ा है। वहीं शो कैंसिल होने के पीछे पहले Mika Singh की तबीयत खराब होना बताया गया था, लेकिन असली वजह कुछ और निकली। ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले पंजाबी समुदाय में काफी उत्साह था, लेकिन वीजा रद्द कर दिया गया है। इसे लेकर काफी निराशा है। बता दें कि गायक Mika Singh विवादों में रहे हैं। साल 2018 में Mika Singh यूएई में भी पुलिस द्वारा डिटेन किए गए थे। आरोप था कि Mika Singh ने 17 साल की ब्राजीलियन मॉडल से छेड़छाड़ की थी। इसके बाद पुलिस ने मीका को डिटेन किया गया था। मामला रफा दफा कर दिया गया। इस मामले को लेकर Mika Singh के ऑफिस से बयान जारी किया गया था, जिसमें कहा गया था कि Mika Singh को फंसाया जा रहा है। अब ऑस्ट्रेलियाई इमिग्रेशन द्वारा उनका वीजा रद्द किए जाने से वह फिर मुसीबत में घिर गए हैं। वेल दोस्तों, इस बारे में आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।
Are you all my personal dream?